हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हम प्लान लेकर आए हैं वो है हमारा उनतीस फीट बाय पैंसठ फीट का प्लान, यानी कि उनतीस फीट इसका फ्रंट रहेगा और पैंसठ फीट इस प्लान की लंबाई रहेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इस प्लॉट की अगर हम स्क्वायर फीट में बात करें तो ये हमारा अट्ठारह स्क्वायर फीट का प्लॉट है। गज में बात करेंगे तो ये हमारा 209 गज का प्लॉट है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा, ठीक है। आउटर वॉल इनर वॉल कितनी दी जाएगी ये सब मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। अगर आप भी अपने घर का नक्शा हमसे बनवाना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर हमने स्क्रीन पर दे रखा है, तो वहां से आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस प्लॉट का जो फेस डायरेक्शन रहेगा वो वेस्ट में रहेगा। आप देख सकते हो वेस्ट में इसका फेस डायरेक्शन है। इस पूरे प्लॉट के अंदर हमने तीन बेडरूम, दो बेडरूम प्रोवाइड किए हैं, लॉबी एरिया दिया है, लिविंग रूम दिया है, लॉन एरिया है, गार्डन एरिया, कार पार्किंग हमने इसमें दी है, किचन हमने इसके अंदर प्रोवाइड किया है, ठीक है, और पूजा एरिया भी दिया है और बिल्कुल सेपरेट स्टेयर्स भी हमने इसके अंदर प्रोवाइड की है। पहले बात कर लेते हैं डायमेंशंस की, तो स्टार्ट करते हैं इसकी कार पार्किंग से। प्लॉट का जो फेस डायरेक्शन है वो वेस्ट में रहेगा। यहाँ से हमारी एंट्री होती है, हमारा पूरा कार पार्किंग का एरिया है, यानी कि तेरह फीट एक इंच बाय पंद्रह फीट की आपको यहाँ पर कार पार्किंग मिलेगी। यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा तेरह फीट एक इंच रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा पंद्रह फीट रहेगा। तो यहाँ पर हमारी कार, बाइक, स्कूटर जो भी है वो ईजिली पार्क हो जाएंगे। यहाँ पर आपको मिलता है गार्डन एरिया है, तो आप अपने प्लांट्स, पेड़ पौधे जो भी हैं वो यहाँ लगा सकते हो। पंद्रह फीट दो इंच बाई आठ फीट छः इंच का आपको यहाँ पर गार्डन एरिया मिलेगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका पंद्रह फीट दो इंच रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका आठ फीट छः इंच रहेगा। ये आपका वरांडा टाइप का रहेगा, चौदह फीट बाई छः फीट छः इंच का, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका चौदह फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका छः फीट छः इंच का रहेगा। यहाँ पर आप देखोगे साइड से हमने ये पोर्शन आप देखोगे, ये हमने पोर्शन बिल्कुल खुला हुआ पोर्शन छोड़ा है। यहाँ से हमारी स्टेयर जाएंगी, लेकिन जब आप स्लैब डालोगे तो स्लैब इसके ऊपर आएगी। लेकिन यहाँ से हमारा ये एक गैलरी टाइप का है, तो छः फीट चौड़ी हमने यहाँ पर गैलरी दी है। जैसे आप आगे बढ़ोगे यहाँ पर आपको मिलेगा स्टेयर्स, तो तीन फीट चौड़ी स्टेयर्स हमने यहाँ पर रखी है और लैंडिंग जो है हमारी छः फीट है। ठीक, स्टेयर्स बिल्कुल हमने सेपरेट दी हैं। अगर आप अपना फर्स्ट फ्लोर रेंट पर उठाना चाहते हैं तो जो भी किराएदार होंगे वो इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक, यहाँ से भी हमने डोर प्रोवाइड की है, आप देख सकते हो अपने लॉबी एरिया में आने के लिए। तो इसकी जो डायमेंशन की बात है लॉबी की, वो बाद में करेंगे। पहले हमारी एंट्रेंस यहाँ से होती है, हम अपने लिविंग एरिया की तरफ चलते हैं।
आप देखोगे ये हमारा लिविंग एरिया यहाँ से यहाँ से वरामदे से हमारी एंट्री होती है तो जो भी गेस्ट होंगे वो यहाँ पर बैठ सकते हैं। ये हमारा लिविंग एरिया है। तो चौदह फीट बाई चौदह फीट छः इंच का आपको यहाँ पर लिविंग एरिया मिलता है। यहाँ पर आपका सोफ़ा सेट आ जाएगा, सामने टीवी आ जाएगा। इस लिविंग एरिया की विंडो हमने यहाँ पर दे रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो रखी है, ताकि हमारी लिविंग रूम में बिल्कुल रोशनी सही रहे। ठीक, जैसे आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ से आपकी एंट्री होती है लॉबी एरिया में। तो ये आपका लॉबी एरिया का पोर्शन है। लॉबी एरिया में आने के लिए हमने दो जगह से डोर प्रोवाइड की है, एक अपने लिविंग रूम में से और एक हमारी स्टेयर्स के पास से। ये हमारा लॉबी एरिया है, सोलह फीट छः इंच बाय दस फीट दस इंच का आपको यहाँ पर लॉबी एरिया मिलेगा। यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे सोलह फीट छः इंच रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा दस फीट दस इंच रहेगा। तो यहाँ हमारा लॉबी एरिया आ जाएगा। यहाँ पर आप चाहो तो अपनी डाइनिंग टेबल भी रख सकते हो, चाहो तो अपना सोफ़ा सेट भी रख सकते हो। ठीक, लॉबी एरिया के सामने आपको मिलता है यहाँ पर किचन, आप देख सकते हो यहाँ पर आपको किचन मिलेगा। सात फीट छः इंच बाय दस फीट छः इंच का, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक आपका सात फीट छः इंच रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक आपका दस फीट छः इंच रहेगा। इस किचन की विंडो हमने यहाँ पर दे रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो रखी है तो किचन की जो भी स्मेल होगी वो इस विंडो के थ्रू पास आउट हो जाएगी। इसी विंडो में से हमने वॉश एरिया प्रोवाइड किया है, डोर दी है, आप देख सकते हो यहाँ से हमारी डोर है तो ये हमारा पूरा वॉश एरिया रहेगा। तो यहाँ पर आप अपना सिंक जो भी है वो रख सकते हो, चार फीट बाय सात फीट छः इंच का ये हमारा वॉश एरिया रहेगा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा चार फीट रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा सात फीट छः इंच रहेगा। इस वॉश एरिया की विंडो भी हमने यहाँ पर दे रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। फिर हम चलते हैं अपने आगे की तरफ। तो यहाँ पर आप देखोगे ये हमारा कॉमन टॉयलेट बाथरूम है। ठीक, ये हमारा कॉमन टॉयलेट बाथरूम रहेगा पाँच फीट बाय पाँच फीट का। आप चाहो तो इसको पाँच फीट पाँच फीट बाय छः फीट का भी कर सकते हो, पाँच फीट बाय सात फीट का भी कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। ठीक, इसका जो वेंटिलेशन है हमारी ओटीएस से कनेक्ट है। ये जो पोर्शन है ये हमारा ओपन पोर्शन रहेगा। ये हमने इसलिए प्रोवाइड किया है ताकि हमारी लॉबी एरिया में भी रोशनी रहे और जो हमारी टॉयलेट कॉमन टॉयलेट बाथरूम है उसकी स्मेल इसके थ्रू पास आउट हो सके। तो पाँच फीट बाय पाँच फीट छः इंच का आपको यहाँ पर ओटीएस मिलेगा। अगर आप कॉमन टॉयलेट बाथरूम को कॉमन टॉयलेट बाथरूम की लेंथ बढ़ाना चाहते हो तो आपको ओटीएस की जो लेंथ है वो कम हो जाएगी। ठीक, इस कॉमन टॉयलेट बाथरूम का जो वेंटिलेशन है वो यहाँ पर दे रखा है, दो फीट चौड़ा वेंटिलेशन है, तो इसकी जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो हम आ जाते हैं अपने बेडरूम्स की तरफ। तो पहले बात कर लेंगे हम पूजा एरिया की तरफ। ये हमारा बिल्कुल ये हमारा पूजा रूम रहेगा, पूजा एरिया रहेगा छः फीट बाय आठ फीट चार इंच का, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा छः फीट रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा आठ फीट चार इंच रहेगा। तो ये हमारा पूजा एरिया हो जाएगा। यहाँ से हमने डोर दिया अपने बेडरूम में आने के लिए, तो ये आपको एक बेडरूम मिलेगा। ये आपका मास्टर बेडरूम हो जाएगा। चौदह फीट बाय बारह फीट का आपको यहाँ पर मास्टर बेडरूम मिलता है। यहाँ से लेके यहाँ तक आपकी चौदह फीट रहेगी और यहाँ से लेके यहाँ तक आपका बारह फीट रहेगा। यहाँ पर आपका बेड आ जाएगा, इस साइड आपका वार्डरोब हो जाएगा, यहाँ पर आपका टीवी आ जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पर एक दो सोफ़ा आपका ईजिली आ जाएंगे। ठीक है, इस मास्टर बेडरूम की विंडो हमने यहाँ पर दी है, जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है तो चार फीट चौड़ी विंडो हमने यहाँ पर रखी है ताकि हमारे बेडरूम में रोशनी बिल्कुल सही रहे। फिर हम चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम की तरफ। तो ये हमारा मास्टर बेडरूम है, आप देख सकते हो। ये हमारा मास्टर बेडरूम है तेरह फीट दस इंच बाई चौदह फीट का, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा तेरह फीट दस इंच रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा चौदह फीट रहेगा। यहाँ पर हमारा बेड आ जाएगा, यहाँ पर हमारा वार्डरोब, इस साइड हमारे सोफे आ जाएंगे और यहाँ पर हमारा टीवी आ जाएगा। इस बेडरूम की विंडो हमारी यूटिलिटी एरिया से कनेक्ट है, तो ये जो पोर्शन है ये हमारा यूटिलिटी पोर्शन है और हमने ये इस तरह से डिज़ाइन किया है कि दोनों बेडरूम्स वाले जो हैं बिल्कुल सेपरेट हमने यहाँ पर बाथरूम बनाया है, बिल्कुल सेपरेट यहाँ पर हमने टॉयलेट बनाया है। तो ये वाले बेडरूम और ये जो बेडरूम के मेंबर्स होंगे वो इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से भी हमने डोर प्रोवाइड की है इस एरिया में आने के लिए और इस बेडरूम में से भी हमने डोर प्रोवाइड की है इस एरिया में आने के लिए। तो यहाँ पर आपका ये जो पूरा यूटिलिटी एरिया रहेगा सात फीट सात इंच बाय दस फीट चार इंच का, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका सात फीट सात इंच रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका दस फीट चार इंच रहेगा। लेकिन जो आपका जाल पड़ेगा वो सिर्फ तीन फीट बाय चार फीट के एरिया में आपका यहाँ पर जाल पड़ेगा और बाकी के पोर्शन पे स्लैब आएगी। ठीक, तो इससे ये है कि दोनों फैमिली मेम्बर्स, मतलब जो इस बेडरूम के इस बेडरूम के रूम मेंबर्स होंगे और इस बेडरूम के रूम मेंबर्स होंगे वो इसको यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल सेपरेट हमने बनाया है। तो यहाँ पर आपको मिलता है टॉयलेट छः फीट बाय पाँच फीट का काफ़ी बड़ा टॉयलेट बनाया है। यहाँ पर आप चाहो तो इंग्लिश इंडियन दोनों सीट एक साथ लगा सकते हो। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका छः फीट रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक आपका पाँच फीट रहेगा। यहाँ पर आपका बाथरूम हमने बिल्कुल अलग बनाया है छः फीट बाय पाँच फीट का। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा छः फीट रहेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा पाँच फीट रहेगा। तो ये हमारा बाथरूम हो जाएगा। ठीक है, और जाल का मैंने आपको बता ही दिया है। तो यहाँ पे तीन फीट बाय चार फीट का आप यहाँ पर जाल रखोगे, बाकी के पोर्शन पे स्लैब आएगी। तो यहाँ पर जो बाथरूम की और टॉयलेट की जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। तो ये था हमारा आज का प्लान उनतीस फीट बाय पैंसठ फीट का। अब बात कर लेते हैं इसमें टोटल कॉलम्स आप देख रहे हो हमने जो दिए हैं वो सत्रह कॉलम्स प्रोवाइड किए हैं। कॉलम साइज़ जो हमने रखा है वो नौ इंच बाय बारह इंच का रखा है। इसमें आउटर वॉल और इनर वॉल हमने चार इंच की प्रोवाइड की है। और इसका जो एक मंजिल बनाने में लगभग खर्चा आएगा वो 22 लाख, यानी कि 20 से 22 लाख के बीच में आपका एक मंजिल बनाने में खर्चा आएगा। तो ये था हमारा आज का प्लान। आशा करते हैं प्लान पसंद आया होगा। अगर प्लान पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। तब तक के लिए।